नमस्कार, मैं हूं निहारिका सिंह और आप देख रहे हैं 4TH PILLAR LIVE, खबर हमेशा सच। देश में कोरोना वैक्सीन का काम तेजी से चल रहा है, लेकिन अभी भी बहुत कम लोग हैं जो प्राइवेट अस्पताल में जाकर के वैक्सीन लगवा रहे हैं। ऐसे में अब केंद्र की मोदी सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों में तय वैक्सीन के 25% कोटे को घटाने का विचार कर रही है। इतना ही नहीं, भारत सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों में बची 7 से 9% वैक्सीन को मंगाने का काम भी शुरू कर दिया है।
ऐसे में अब माना जा रहा है कि सरकार जल्द ही प्राइवेट अस्पतालों का कोटा कम कर सकती है, जिसके बाद वैक्सीन कंपनियों को निजी अस्पतालों के लिए 25% वैक्सीन बनाना जरूरी नहीं होगा, यानी ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन सरकार को ही मिलेगी। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि पिछले 2 से 3 महीनों में प्राइवेट अस्पतालों में वैक्सीनेशन की रफ्तार धीमी रही है। बीजेपी सांसद सुशील मोदी के सवाल के जवाब में स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने राज्यसभा में बताया कि ये जरूरी नहीं कि कोटे में कटौती की जाए। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि सरकार ने वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों से बात की है और उनसे प्राइवेट सेक्टर को उनकी ज़रूरत के हिसाब से डोज देने को कहा है। इसका मतलब हुआ कि वैक्सीन मैन्युफैक्चर कंपनियों को प्राइवेट सेक्टर के लिए 25% वैक्सीन रिजर्व रखने की ज़रूरत नहीं होगी और उन्हें ज़रूरत के हिसाब से ही डोज दिए जाएंगे। बाकी की वैक्सीन सीधे सरकार को ही मिलेगी। इससे पहले कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भी प्रधानमंत्री मोदी से प्राइवेट अस्पतालों के कोटे में कटौती करने की अपील की थी। फिलहाल कंपनियां जितनी भी वैक्सीन बनाती है उसका 75% केंद्र सरकार खरीदती है और उससे राज्य सरकारों को देती है। बाकी 25% प्राइवेट सेक्टर को दिया जाता है।
आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। ऐसे ही तमाम खबरें जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। खबर अच्छी लगी है तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें।